कुल्फी पार्टी में गाने के लिए तैयार है और विक्रम को उम्मीद है कि इससे उन्हें संपर्क बनाने में मदद मिलेगी और मर्फी भी उनके साथ है लवली और अमायरा भी पार्टी में आती हैं और सिकंदर को यह जटका लगता है क्यूंकि वे जानती है कि अगर लवली उसे देखेगा तो वे उसे पहचान लेगी सिकंदर ऐसा नहीं चाहते हैं लेकिन अपने रहसे को बनाए रखने में असफल रहेंगे क्यूंकि लवली उन्हें रंगे हाथ पकड़ लेगी लवली किसी के साथ सिकंदर उर्फ मर्फी सच्चाई को उजागर नहीं करेंगे और इसका लाब उठाने की योजना बनाएंगे इस तरह है लवली अपने चालाक दिमाग को चलाती है और सिकंदर को कटपूटली बना देती है और उसे विक्रम की योजनाओं के बारे में सारी जानकारी देती है विक्रम चिड़ गया क्योंकि कुछ भी काम नहीं कर रहा है अब कुल्फी से कहता है कि अगर वे प्रसिद्ध होना चाहता है तो उसे उसके निर्देशों का पालन करना होगा विक्रम कुलफी को जन्म दिन की पार्टी में प्रदर्शन करने के लिए कहता है क्यूंकि इससे उन्हें अधिक संपर्क मिल सकता है और कुलफी इसके लिए सहमत है सिकंदर उर्फ मर्फी वास्तव में खोश नहीं है लेकिन ज्यादा हस्तक्षेप नहीं कर सका क्यूंकि इससे विक्रम को संदेह हो सकता है लवली और अमायरा भी बर्थडे पार्टी का हिस्सा है और कुलफी देख कर धूधू कर जल रही है हाला कि सिकंदर उनके सामने नहीं आ सके सिकंदर अपनी पहचान चुपाता है क्यूंकि वे जानता है कि प्यारी उसे पकड़ लेगी इस तरह लवली ने सिकंदर को रंग ये हाथों पकड़ा और इस तरह विक्रम के खिलाफ उसके लाब के लिए उसके मर्फी अवतार का लाब उठाने की यूजना बनाई